सब्सक्राइब कीजिए स्टूप चैनल को और दबाईए बेल आइकन को ताकि आपको हमारी वीडियोज मिले सबसे पहले इसका मतलब हुआ कि अब गूगल के प्ले स्टॉर एप से टिक टॉक वीडियो एप को डाउनलोद नहीं किया जा सकता है टिक टॉक पलेकर यह कदम उस फैसले के बाद आया है, जिसमें हाई कोट ने चीन की कमपनी बाईते डान्स टेकनोलोजी के उस अनवरोध को अस्विकार कर दिया था जिसमें कमपनी ने कोट से टिक टॉक याप पर से बैन खत्म करने को कहा था बतादे मद्रा साइकोट ने 3 अप्रेल को केंदर से टिक टॉक पर बैन लगाने को कहा था साथ ही कोट ने कहा था कि टिक टॉक याप परनोग्राफी को बढ़ावा देता है और बच्चों को याउन हिंसक बना रहा है बता दे कि TikTok पर अश्लील सामगरी परोसने का भी आरोप है TikTok याप पर यह फेसला तब आया जब एक व्यक्ती ने इस पर प्रतिबंद के लिए एक जनहित याचिकाद दायर की IT मंत्रा लेके एक अधिकारी के अनुसार केंद्र ने उचने आया लेके आदेश का पालन करने के लिए Apple और Google को एक पत्र भेजा था सरकार ने Google और Apple को मदरास उचने आया लेके उस आदेश का पालन करने को कहा है जिसमें लोक्त्री मोबाई इप TikTok पर प्रतिबंद लगाया है आपको बता दे भारत में TikTok आप अभी भी Apple के प्लेट फार्मों पर मंगल वार देर रात तक उपलब्द था लेकिन Google के प्ले स्टॉर पर उपलब्द नहीं था Google ने एक बयान में कहा कि यहां इस एपस पर टिप पणी नहीं करता है लेकिन स्थानिये कानूनों का पालन करता है कोट ने TikTok एप पर बैन लगा कर सही करा है या नहीं हमें कमेंट करके जरूर बताए और चैनल को सबसक्राइब करना ना भूले धन्यवाद कर दित कर दो कर सकता है